गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में मौर्योत्तर काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न एवं उत्तर के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। हमने मौर्योत्तर काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों, प्रश्न एवं उत्तर के दो भाग बनाए हैं। तो पहला भाग देखिएगा, इसमें कौन-कौन से प्रश्न हमने सेलेक्ट करे हैं जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। महान शासकों मौर्यों के पतन के पश्चात पश्चिमोत्तर भारत में किन शक्तियों का उदय हुआ? हिंद यूनानी, हिंद यूनानी शासक, शक, कुषाण एवं पार्थियन, जिनको पल्लव भी कहा गया है। ठीक है, संप्रति पार्थिया स्थित है ईरान में। प्रसिद्ध हिंद यूनानी शासक मिनाण्डर का शासनकाल था एक सौ पैंसठ बीसी से 145 बीसी। किस हिंद यूनानी ने साकल को अपनी राजधानी बनाया? डेमेटियस प्रथम ने। हिंद यवन शासकों में सर्वप्रसिद्ध शासक था मिनाण्डर। तो हिंद यवन शासकों में सबसे प्रसिद्ध शासक कौन सा शासक था? मिनाण्डर। किस यूनानी शासक को बौद्ध विद्वान नागसेन ने बौद्ध धर्म में दीक्षित किया? मिनाण्डर। हेलियोडोरस किस यवन शासक का राजदूत था? एंटियालकिडास का। पल्लव वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था गोंडोफर्निस। पल्लव वंश का वास्तविक संस्थापक था मिथ्रिडेटस। मौर्योत्तर काल के शासकों में क्षत्रप की उपाधि कौन से शासकों ने धारण की थी? शकों ने। तख्ते बही अभिलेख का संबंध है गोंडोफर्निस से। छह राज क्षत्रप कहलाते हैं भूम, भूमक एवं नहपान। नासिक के क्षत्रपों में दो प्रसिद्ध शासक भूमक और नहपान थे। वे अपने को, वे अपने आप को छह राज क्षत्रप कहते थे, भूमक और नहपान। हेलियोडोरस तक्षशिला के यवन राजा एंटियालकिडास के दूत के रूप में किस भारतीय नरेश के दरबार में आया था? भावभद्र के दरबार में आया था। शुद्ध संस्कृत भाषा में लिखा गया पहला अभिलेख है जूनागढ़ अभिलेख, और हम जूनागढ़ अभिलेख के बारे में आपको पहले पढ़ा चुके हैं। किस कुषाण शासक के सिक्कों पर यूनानी राजा हर्मियस की आकृति है? कुजुल कडफिसस। कनिष्क प्रथम किस धर्म का अनुयायी था? बौद्ध धर्म का। कुषाणों का मूल निवास स्थान था पश्चिमी चीन। पुष्यमित्र शुंग किस धर्म का अनुयायी था? ब्राह्मण धर्म का। प्रथम सात, सातवाहन शासक कौन था? सिमुक।
मौर्योत्तर काल में नलवंशीय शासकों का संबंध था मध्य प्रदेश से। सेतुबंध नामक कृति का रचयिता कौन है? प्रवरसेन द्वितीय। सातवाहनों के ध्वंसावशेषों पर किस वंश ने विजय पताका फहराई? वाकाटक वंश। कुषाण साम्राज्य के अंतर्गत था, अर्थात कुषाण साम्राज्य का साम्राज्य विस्तार था ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान एवं संपूर्ण उत्तरी भारत। भारत के बड़े पैमाने पर सोने का सिक्का चलाने वाला शासक कौन था? कुषाण। कुषाण शासक थे, उन्होंने भारत में सोने के सिक्के बड़े पैमाने पर चलाए थे। किसके शासन में सेंट थॉमस भारत में ईसाई धर्म का प्रचार करने आए? गोंडोफर्निस। कुषाणों की राजधानी थी पेशावर एवं मथुरा। कुषाणों की पहली राजधानी पुरुषपुर अर्थात पेशावर थी तथा द्वितीय राजधानी मथुरा थी। शक संवत का प्रचलन माना जाता है अठहत्तर एडी से। भारत में पहली बार सोने के सिक्के किसने चलाए? हिंद यूनानियों ने। तो भारत में पहली बार सोने के सिक्के तो हिंद यूनानियों ने चलाए तथा भारत के एक बड़े पैमाने पर सोने का सिक्का चलाने वाला शासक वाले शासक कौन थे? कुषाण थे। ठीक है। कुषाण शासकों के पास सोने की प्रचुरता का कारण था मध्य एशिया का अल्लाई क्षेत्र कुषाण साम्राज्य के अंतर्गत होना, रोमन साम्राज्य के साथ व्यापार में प्रगाढ़ता। कनिष्क प्रथम का बौद्ध धर्म में किस शाखा से संबंध था? महायान शाखा। तो कनिष्क प्रथम है वह बौद्ध धर्म की महायान शाखा से संबंधित था। छहरात शासक नहपान के सिक्के मिलते हैं नासिक से। रुद्रदामा ने किस सातवाहन शासक को दो बार पराजित किया था? वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी को। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने मौर्योत्तर काल से संबंधित प्रश्न प्रश्नों के बारे में जानकारी प्राप्त की और इसी प्रकार से हम दूसरा हमने दूसरा वीडियो बनाया है मौर्योत्तर काल से संबंधित प्रश्न और उत्तर भाग टू। तो आप उसको भी अवश्य देखिएगा, आपको दो चार क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण होंगे ही होंगे। ठीक है, तो हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।